आज का पोर्टफोलियो बड़ा ही कमाल का है। इन्होंने अपनी ग्रैंड डॉटर के लिए तीन करोड़ से ऊपर के पोर्टफोलियो बनाने का प्लानिंग उसके जन्म के साथ ही कर ली है। एक साल की बच्ची है और बेहतरीन वाला Investment प्लान ये जो है कर चुके हैं। तो Hello Everyone, नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम। मैं हिमाचल सिंह आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं और इसी के साथ आप सभी लोग से क्षमा भी मांगता हूं यदि बहुत से दर्शकों के जो पोर्टफोलियो पेंडिंग है और कई बार जैसे कि आज का पोर्टफोलियो है, इन्होंने मेंशन भी किया स्पेशली कि दो महीने पहले भी इन्होंने भेजा था लेकिन वो मुझसे मिस हो गया, तो कई बार ह्यूमन एरर हो जाते हैं। मैं भी धीरे धीरे इन चीज़ों को सीख रहा हूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि कोई भी ऐसी रिपीटेशन मिस्टेक्स इस तरह की ना हो, किसी का पोर्टफोलियो पेंडिंग में ना जाए। लेकिन कई बार कुछ जरूरी प्रायोरिटीज होती हैं, अदर कुछ ऐसी वीडियो शेयर करनी होती हैं जिनसे कि आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग का लेवल जो है ना बहुत ऊपर बढ़ेगा। और ऐसा आप लोगों ने अप्रिशिएट किया भी है जो पिछली कुछ वीडियोस मैंने अपलोड की थी। ऐसे ही चैनल के साथ बने रहिए और लाइक और शेयर अवश्य करते रहिए, जिससे कि बाकी हमारे जो इंडियन रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनका भी जो है financial मैनेजमेंट अच्छा होता रहे। तो चलिए आज का पोर्टफोलियो देख लेते हैं। ये हैं डॉक्टर कल्पेश जी, जो डॉक्टर कल्पेश शाह जी पोर्टफोलियो भेजा है। गुड मॉर्निंग हिमाचल जी, ये बोल रहे हैं I am always seeing all your videos and follow it, I appreciate your guidance. Before two months I send portfolio of my granddaughter नाती, यानी कि इनकी नाती है, उनके लिए पोर्टफोलियो इन्होंने जो है बनाया है। Please review at your time. देखिए कितने मतलब भले लोग भी हैं, इन्होंने सर ने मेंशन किया है कि please review at your time. तो देखिए thank you so much for mentioning this and understanding the value of time. आगे बोल रहे हैं कि details review she's of one year stay for twenty five year, यानी कि एक साल की बच्ची है और 25 साल के लिए Investment करना चाहते हैं। बिल्कुल सही इन्होंने प्लानिंग की है। आराम से 25 साल बाद बच्चे की जब हायर एजुकेशन की रिक्वायरमेंट होगी या फिर अदर प्रायोरिटीज होंगी तो वहां पर ये इस Fund को जो है यूज किया जाएगा। My granddaughter Aaradhya's portfolio है, पीरियड 20 टू 25 इयर्स, 20-25 साल लिखा है इन्होंने मेंशन किया है, तो 20 साल की अलग और 25 साल की अलग कैलकुलेशन मैं आपको दिखाऊंगा। Please review and give your expert special advice. A lump sum since October 2022, इसमें निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में पचास हजार रुपए, Nippon India large cap regular growth में पचास हजार रुपए, ICICI Pru multi cap regular growth इसमें पचास हजार रुपए का लमसम है। तो ये अक्टूबर 2022 में जो लमसम किए थे तीन स्कीम में पचास पचास हजार रुपए यानी कि डेढ़ लाख रुपए। इसके बाद इनका जो एसआईपी का पोर्टफोलियो आ जाता है, तेईस अक्टूबर 2023 से इन्होंने एसआईपी स्टार्ट की है और इसी के साथ लमसम दोबारा से इन्होंने और ऐड किया है। निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में रेगुलर ग्रोथ, इन्होंने रेगुलर ग्रोथ प्लान किया यानी कि इनडायरेक्ट प्लान लिया एक तरीके से, तो थोड़ा सा यहाँ पर इंटरेस्ट यानी कि जो रिटर्न होगा एसआईपी म्यूचुअल Fund में रिटर्न मिलता है, नॉट इंटरेस्ट, ठीक है, जो कि फिक्स नहीं होता है, ठीक है। तो इनडायरेक्ट के केस में थोड़ा सा कम रहता है क्योंकि एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा वहां पर ज्यादा होता है। कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे कंटिन्यू कीजिए। निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप एक हजार रुपए, Nippon India innovative innovation fund है ये, ग्रोथ रेगुलर हजार रुपए के एसआईपी इसमें है। HDFC mid cap regular growth opportunity हजार रुपए के एसआईपी इसमें। मेरे एसेट अपॉर्चुनिटी ब्लू चिप, अब मेरे एसेट अपॉर्चुनिटी ब्लू चिप तो नहीं है, मेरे एसेट इमर्जिंग ब्लू चिप जो लार्ज एंड मिड कैप का कॉम्बिनेशन है वो Fund है, हजार रुपए के एसआईपी। यदि मैंने गलत कंसिडर किया है तब आप कमेंट करके रिप्लाई जरूर कर दीजिएगा।
क्वांट एक्टिव रेगुलर, ये क्वांट का मल्टी कैप Fund है, हजार रुपए के एसआईपी इसमें। क्वांट स्मॉल कैप हजार रुपए के एसआईपी और साथ ही साथ क्वांट स्मॉल कैप में इन्होंने दस हजार रुपए भी एसआईपी करते समय लमसम अमाउंट कर दिया होगा, तो उसको मैं आपका लमसम अमाउंट में ही कंसिडर करूंगा। इसके बाद lump sum mutual fund since 23 अक्टूबर 2023 से ये कर रहे हैं। पराग पारेख फ्लेक्सी कैप में पच्चीस हजार रुपए, यूटीआई इंडेक्स निफ्टी 50 डायरेक्ट में पच्चीस हजार रुपए, कोटक इमर्जिंग इक्विटी में दस हजार रुपए का लमसम कर रहे हैं। तो ये इनका जो है पोर्टफोलियो है। अब यदि बात करें स्कीम्स की, तो इन्होंने स्कीम सेलेक्ट करते हुए एक तो मल्टी कैप प्लस एक ब्लू चिप Fund, ये जो और एक ये इनोवेटिव Fund. बाकी देखिए निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप ठीक है, क्वांट स्मॉल कैप ठीक है, निप्पॉन इंडिया लार्ज कैप इसको भी आप कंसिडर कर सकते हो, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल मल्टी कैप, इस तरह के Fund की यहाँ पर कोई जरूरत नहीं थी जब हम 20 से 25 साल के लिए प्लानिंग कर रहे हो। और मल्टी कैप की तो खासकर जरूरत इसलिए नहीं होती है। और दूसरी तरफ आपने पराग पारेख फ्लेक्सी कैप में भी जो है लमसम जो है किया है पच्चीस हजार रुपए का, तो फ्लेक्सी कैप में भी आपका अक्रॉस द मार्केट कैप पैसा लग रहा है, मल्टी कैप में भी अक्रॉस द मार्केट कैप पैसा लग रहा है, large cap, mid cap, small cap तीनों Fund में। और मिड एंड लार्ज कैप जो है मेरे एसेट का, उसमें भी आपका दोनों सेगमेंट में पैसा लग रहा है। इसके बाद स्मॉल कैप में भी कुछ ना कुछ वो पैसा लगा देते हैं। 65% जो है उसके लिए जो जिस कैटेगरी का Fund है उस they are bound to invest in that category that much of amount, 65%, ठीक है। इसके बाद एसआईपी का यदि निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप ठीक है, निप्पॉन इंडिया इनोवेशन Fund, अब ये रिसेंटली लॉन्च हुआ था, तो ये इनोवेशन Fund और fund of fund, multi cap fund, इस तरह के Fund क्यों लॉन्च करती हैं एमसीज? वो हमारे फायदे के लिए नहीं, वो करती हैं अपने खुद के फायदे के लिए। जितने ज्यादा Fund होंगे, यानी कि दुकान खोल ली है मिठाई की, एक तो ऐसा होता है कि एक ब्रांड बना लिया हमने, हमारे पास दो चार मिठाइयां हैं, हमें यही बेचनी है, लेकिन स्पेशलिटी है हमारी उसके अंदर, हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे क्वालिटी के साथ, किसी चीज के साथ। लेकिन कस्टमर एंगेजमेंट बढ़ाने के लिए, हाँ लगता है कि सारे कस्टमर सब बोर हो गए हैं, सेम सेम मिठाइयां खाकर उनको पसंद नहीं आ रही हैं, कुछ और वेराइटीज लॉन्च करें। तो एएमसी भी ऐसी करती है कि तरह तरह के प्रोडक्ट लेकर आ गई, अलग अलग तरह के Fund लॉन्च कर दिए, क्योंकि एक कस्टमर को समझाने के लिए तो होगा ना, हमारे पास कुछ जब होगा नहीं समझाएंगे क्या, या तो हम इतना कॉम्प्रोमाइज कर लें और इथिक्स के साथ कंटिन्यू करें, ठीक है कि हमें तो यही जो है बेचना है जो हमारे पास है, इसी में हम अपनी स्पेशलिटी जो है कंटिन्यू रखेंगे। लेकिन अपना पैसा बढ़ाने के लिए, अपने प्रोडक्ट बढ़ाने के लिए तरह तरह के Fund जो है एमसीज लॉन्च करती रहती हैं। अब ऐसा नहीं कि जो Fund लॉन्च हो रहे हैं नए नए उनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल खराब हो जाएगी, ऐसा भी नहीं है, और कोई भी बिल्कुल 100% प्रिडिक्ट कर लेगा ऐसा भी नहीं है। केवल पास्ट और प्रेजेंट परफॉर्मेंस के बेस पर ये सारी कैलकुलेशन जो है हम लोग, मैं आपके साथ साझा करता हूं, ठीक है। तो जैसे for your information Nippon India innovation fund की यदि बात करें तो ये थीमेटिक Fund है। ये सेक्टरल यदि इसका डिस्ट्रीब्यूशन चेक करें तो अदर सेक्टर में 10.5 से बने इसका, आईटी सर्विसेज एंड कंसल्टिंग में 10.23, प्राइवेट बैंक्स में लगभग सवा नौ, नाइन पॉइंट वन फोर परसेंट अभी जो लेटेस्ट इसकी होल्डिंग है।
ऑटो पार्ट्स में 8.87 और रिटेल ऑनलाइन में 6.32। ये मेजर इसका जो है सेगमेंटेशन है, यानी कि इस सेक्टर्स में जो कंपनीज में ज्यादातर ये Investment कंटिन्यू करेंगे। तो एक तरीके का सेक्टोरल Fund भी इसको मान सकते हो, but it is more diversified than a single sectoral mutual fund. तो ये आपको मिड कैप कैटेगरी के रिटर्न यहां पर दे सकता है, इतनी आप एक्सपेक्टेशंस इससे रखकर चल सकते हो। यूटीआई निफ्टी 50 डायरेक्ट इसको भी ऐड करने की जरूरत नहीं थी, लेकिन आपने ऐड किया है, लॉन्ग टर्म का सोचकर किया होगा, क्योंकि जब 20-25 साल का हम सोचते हैं तो कई बार बियॉन्ड the thoughts, यानी कि मेरी सोच अलग हो सकती है, आपकी सोच अलग हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, आपकी प्रायोरिटीज अलग हो सकती हैं। तो डाइवर्सिफाई करने के लिए आपने कर भी लिया है, कोई दिक्कत नहीं है, कंटिन्यू कीजिए। हमारा मेन ऑब्जेक्टिव रहना चाहिए कि हम लॉन्ग टर्म के लिए जिस लॉन्ग टर्म को सोचकर कंटिन्यू मतलब Investment कर रहे हैं वो हमारा पूरा होना चाहिए। हो सकता है कि 10-12 साल भी जरूरत पड़ जाए और उस समय मार्केट में क्रैश आ जाए, तो आप ऐसे Fund जो ब्लू चिप होंगे, मिड कैप होंगे, या फिर जो ये यूटीआई इंडेक्स निफ्टी Fund है, इनमें जो है फ्लक्चुएशंस कम आएंगी, यानी कि उतार चढ़ाव कम देखने को मिलेगा। तो यहां से आप जो है रिडीम कर सकते हो यदि आपको जरूरत पड़ी। तो आप इसको कंटिन्यू कीजिए। और जैसे कि आपने रेगुलर ग्रोथ में Investment किया है तो मुझे उम्मीद है कि किसी ना किसी आपने investment advisor से सलाह ली होगी, जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं म्यूचुअल Fund के, उनसे भी आप समय समय पर कनेक्टेड रहिए। वो जैसा आपको गाइड करते हैं यदि आपको उचित लगता है तो उन्हीं के अकॉर्डिंग आप जो अपना डिसीजन ले सकते हैं। आपका जो एसआईपी वाला पोर्टफोलियो है, Nippon India small cap, quant small cap, HDFC mid cap, Nippon India innovation fund और जी Mirae Asset emerging blue chip, quant active fund, कुल मिलाकर छह Fund है। हजार रुपए की एसआईपी प्रत्येक में जा रही है, छह हजार रुपए की एसआईपी होती है। इस पर लगभग 16% के रिटर्न नेक्स्ट 20-25 इयर्स की बात कर रहे हैं, इतने मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। अभी तो आपको रिटर्न इस पर दो ढाई परसेंट उससे ऊपर अट्ठारह उन्नीस परसेंट के मिल रहे होंगे आराम से, लेकिन अगले 20-25 साल के लिए सेम रिटर्न हम जो है एज्यूम नहीं कर सकते हैं। तो 16% के रिटर्न यदि मिलते हैं तो अगले 20 साल में आपकी जेब से चौदह लाख चालीस हजार रुपए जाएंगे, जो कि आपके छह हजार रुपए के एसआईपी के हिसाब से, ठीक है। इस पर आपको ninety lakhs fifty thousand rupees का कॉर्पस एस्टिमेटेड ग्रोथ जो है होते हुए दिखाई दे रही है। तो आपके 20 साल में एसआईपी के पोर्टफोलियो से एक करोड़ चार लाख रुपए बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये तो 20 साल की बात हो गई। अब देख लेते हैं कि 25 साल में एसआईपी से कितना बनने की उम्मीद है। तो ये छह हजार रुपए के एसआईपी से 25 साल में आपकी जेब से जाएंगे अठारह लाख रुपया और 16% के रिटर्न के हिसाब से दो करोड़ उन्नीस लाख रुपए यहां पर आपको ग्रोथ मिलने की संभावनाएं हैं। तो फाइनल कॉर्पस आपका जो एसआईपी का है 25 साल में दो करोड़ सैंतीस लाख रुपए बनने की उम्मीद है। अब देख लेते हैं आपका लमसम से कितना बनेगा प्लस फाइनल आपका दोनों को मिलाकर कितना बनेगा। लमसम Investment की स्कीम्स आपकी ये हैं, क्वांट स्मॉल कैप दस हजार, निप्पॉन स्मॉल कैप पचास हजार रुपए, निप्पॉन लार्ज कैप पचास हजार रुपए, आईसीआईसीआई प्रू मल्टी कैप में पचास, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में पच्चीस, यूटीआई इंडेक्स निफ्टी फिफ्टी में पच्चीस हजार और जी कोटक इमर्जिंग में दस हजार रुपए। सारे मिलाकर आपने दो लाख बीस हजार रुपए एज ए लमसम Investment किया है। अब आपने एक जो कुछ है डेढ़ लाख रुपए लगभग बाईस में और बाकी का जो Investment किया है वो अपने अक्टूबर 2023 में किया है। तो एक साल का डिफरेंस ऑफ गैप है यहाँ पर, लेकिन मैं इसको एक ही साथ जो है कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है, इसलिए कर रहा हूँ, हो सकता है एग्जैक्ट टाइम पीरियड पे आप उस समय रिडीम ना करो, तो थोड़ा आगे पीछे ऐसे तो कंसिडरेशन आपको मानकर चलना पड़ेगा। तो दो लाख बीस हजार रुपये आपने एक साथ पुट किया, मैंने ये ऐसा कंसिडर किया है, और इसको आप यदि 20 साल कंटिन्यू करते हो, रिटर्न जो इस पर मिलने की संभावना है, I am also considering that to at the rate of 16%, जो एसआईपी के केस में था। लगभग सिमिलर स्कीम्स हैं, 16% इसको हम एज्यूम करके चल सकते हैं कि इतना परसेंटेज रिटर्न आपको 20-25 साल में मिलता रहेगा, मिल जाएगा। तो दो लाख बीस हजार रुपये आपने Investment किया, एस्टिमेटेड ग्रोथ 20 साल में चालीस लाख साठ हजार रुपए इस पर आपको मिलती हुई दिखाई दे रही है। तो 40 साल में आपके लमसम से बयालीस लाख अस्सी हजार रुपए बनेंगे। और यदि इसको आप कंटिन्यू कर लेते हो फॉर नेक्स्ट 25 ईयर्स, यानी कि 5 साल और बढ़ा देते हो, तो आपकी जेब से तो वही दो लाख बीस हजार रुपए गए हैं, लेकिन अब 25 साल में इस पर आपको जो ग्रोथ मिलेगी वो सतासी लाख सत्तर हजार रुपए के आसपास की दिख रही है, और नवासी लाख नब्बे हजार रुपए आपका दो लाख बीस हजार का बनते हुए दिखाई दे रहा है अगले 25 साल में, मोटा मोटा 90 लाख रुपए बनते हुए दिखाई दे रहा है। अब एसआईपी प्लस लमसम मिलाकर 20 साल में आप Investment करोगे, जो आपकी जेब से पैसा जाएगा सोलह लाख साठ हजार रुपया, ठीक है, सोलह लाख साठ हजार रुपया आपकी जेब से जाएगा, चौदह चालीस प्लस दो बीस। इसके बाद इस पर जो आपको फाइनल कॉर्पस बनते हुए दिखाई दे रहा है 20 साल में एक करोड़ छियालीस लाख रुपए का, और इसी के साथ जो 25 साल में आपकी जेब से पैसा जाएगा एसआईपी प्लस लमसम, वो जाएगा बीस लाख बीस हजार, यानी कि अट्ठारह लाख एसआईपी का प्लस दो लाख बीस हजार रुपए आपका लमसम अमाउंट। तो इस पर आपका फाइनल कॉर्पस बनते हुए दिखाई दे रहा है तीन करोड़ सत्ताईस लाख रुपए। तो तीन करोड़ सत्ताईस लाख रुपए का कॉर्पस काफी अच्छी खासी वैल्यू होती है। अब कुछ क्वेश्चंस लोग ऐसे करते हैं कि इन्फ्लेशन के बाद आफ्टर 20 और 25 years what will be the value, तो ऐसा क्वेश्चन जो लोग करते हैं तो वो क्वेश्चन हाँ आपका ठीक है, आपको यदि इतने आप कैलकुलेटिव हो तब तो आपका Investment स्टाइल भी बहुत स्ट्रांग होगा और होना भी चाहिए, क्योंकि जब मैंने भी Investment स्टार्ट किया था और जो भी लोग Investment करके पैसा बना रहे हैं वो इन्फ्लेशन की तो सोचकर शुरुआत ही करते हैं कि हाँ ठीक है हमारे पैसे की वैल्यू घट रही है क्योंकि हमें बैंक एफडीज या अदर फिक्स्ड इंस्ट्रूमेंट से इतना रिटर्न नहीं मिल पा रहा है, तो उसको इसीलिए डाइवर्सिफाई करना बहुत जरूरी है। तो वहां पर भी आप इन्फ्लेशन का सोचिए, कहीं ना कहीं तो आप पैसा रखोगे, फिक्स्ड इंस्ट्रूमेंट में लगाओगे, एफडी में लगाओगे, पीपीएफ में लगाओगे, किसी और प्रॉपर्टी में डालोगे, तो इन्फ्लेशन तो सब जगह है, ठीक है। तो आप Investment कंटिन्यू कीजिए, शुरुआत कीजिए और उसको कंटिन्यू कीजिए। तो उम्मीद करता हूं डॉक्टर कल्पेश शाह जी शायद आपके सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। यदि आपके या किसी और के इस पोर्टफोलियो या अन्य कुछ फाइनेंस से रिलेटेड क्वेरीज हैं तो कमेंट कीजिए, मैं उनको जो है जवाब देने की कोशिश करूंगा और नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड करने की कोशिश करूंगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल फिर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।